वक्त था 2021 PCS Interview का। तो बोर्ड मेंबर्स ने मुझे पूछा कि आपकी हॉबी क्या है? मैंने कहा मेरी हॉबी है डांसिंग करना। डांस? डांस करते हो तुम? ये कैसी हॉबी है? डांसिंग मास्टर हो तुम? तो मुझे महसूस हो गया था कि मेरा Interview खराब हो चुका है। रिजल्ट में भी वही आना था। तो फिर आता है अगला साल यानी 2022 का। मैंने प्री पास किया, मैंने मेंस पास किया और फिर मैं पहुंचा वहीं उसी आयोग की गेट पर। इस दौरान मैंने क्या किया, आइए देखते हैं। इस Interview में क्या हुआ, आइए मैं अपनी कहानी में आपको बताता हूं। कहते हैं कि घर से मस्जिद है बड़ी दूर, चलो यूं कर लें किसी रोते हुए बच्चे को हंसाया जाए। आपने मुझे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे या कहीं भी मुझे बच्चों के साथ डांस करते हुए, उनके साथ पढ़ाते हुए, उनके साथ वीडियो बनाते हुए आपने मुझे कहीं ना कहीं ज़रूर देखा होगा। शुरू करता हूं मैं अपनी कहानी अपने नाम के साथ। मुझे Javed Alam के नाम से जाना जाता है, लेकिन मेरा एक और नाम है पंडित Javed भारती। ऐसा क्यों हुआ? मुझे यह नाम रखने की आवश्यकता क्यों पड़ी? अक्सर आपने देखा होगा कि हमारा जो समाज है, खासकर हमारा जो ग्रामीण समाज है, वो काफ़ी तफरकों में बटा हुआ है। मतलब हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य या फिर अन्य धर्मों की कई जातियां वहाँ पे बटी हुई हैं। लोग नाम से ही क्या करते हैं, जातियों के आधार पर भेद करना क्या करते हैं, शुरू कर देते हैं। तो मैंने कहा क्यों ना, अगर नाम से ही हमारा भेदभाव शुरू हो रहा है तो क्यों ना इस नाम को ही एक ऐसा समेटा जाए इसमें सब सारी जातियों और सारे धर्मों का क्या हो जाए, समावेश हो जाए। तो मैंने यह नाम रखा पंडित Javed भारती। मेरा मैं मूल निवासी हूँ महाराजगंज जिले का, जो उत्तर प्रदेश में पड़ता है। मैंने अपनी स्कूलिंग भी उसी जिले से की और मैं ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की पढ़ाई मैंने दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय गोरखपुर से की हुई है। प्रारंभ से ही मैं बहुत ही स्वावलंबी था। घर से मैंने बहुत ही कम पैसे लिए और इसी दौरान मैंने अपने और खर्चों को पूरे करने के लिए मैंने होम ट्यूशन लेना वहाँ पे शुरू किया। अब मैं बच्चों को वहाँ पढ़ाता था, खेल खेल में पढ़ाता था। तो वहाँ पे क्या था, उनका प्रोग्रेस प्रोग्रेस होने लगा, उनका वो अच्छे सीखने लगे। तो जो अभिभावक थे वो भी बहुत खुश हुए और उन्होंने मेरी क्या की, जो मेरे जो सैलरी मान लीजिए या मुझे पैसे देते थे, उन्होंने क्या करते, बढ़ाना क्या करते उन्होंने शुरू किया। और यहीं से मेरा रुझान शुरू हुआ एक टीचिंग लाइन की तरफ। उसके बाद मेरी पहली पोस्टिंग होती है निचलौल के ही एक गांव में। तो वहाँ के स्कूल की हालत देखकर मेरे पैरों के नीचे की ज़मीन खिसक चुकी थी। सिर्फ कागज़ में विद्यालय था, धरातल पे कोई विद्यालय नहीं था। और जो ढांचा था उसमें गाय, बैल, भैंसें, बकरियां आदि वहाँ पे बंधी हुई थी।
अब क्या किया जाए? तो हमारे जो साथी थे सुमित कुमार पटेल जी, वो भी साथ में हमारे गए थे। हम लोग गए वहाँ पे, जो खंड शिक्षा अधिकारी थे उनसे बात की, उन्होंने कहा देख लीजिए कोई पेड़ वगैरह पढ़ाइए वहाँ पे। तो हम लोग भी सकते में आ गए, अब क्या करें, ये भी ऐसा बोल रहे हैं। लेकिन चूंकि हमारे पटेल जो पटेल जी थे, सुमित कुमार पटेल जी, वो काफ़ी प्रभावी व्यक्ति थे। उन्होंने कहा नहीं सर, हमें तो पढ़ाना है, मुझे कहीं ना कहीं व्यवस्था हम बना के दीजिए। तो बगल के ही प्राइमरी में एक कमरा मिला एक उधार के तौर पर, और वहाँ पर हम लोगों ने शुरू किया अपना प्रोग्राम। विद्यालय हमारा टूटा हुआ था, सुमित कुमार पटेल जी लगे हुए थे और उन्होंने उस विद्यालय को बनवाया और मैं भी उनके साथ पीछे पीछे लगा रहा। विद्यालय बना और ऐसा विद्यालय बना कि जो अगल बगल के जो प्राइवेट स्कूल है उनको क्या कर रहा है, वो टक्कर दे रहा है। विद्यालय तो बन चुका था, लेकिन संख्या बढ़ानी थी। तो हम लोगों ने फिर वही जो हमारे नए नवाचार थे उनको मैंने लगाने का प्रयास किया। मैंने बच्चों को डांसिंग कराई, मैंने क्राफ्टिंग कराई, मैंने पेंटिंग कराई और एक नया प्रोग्राम शुरू किया, Kaun Banega Saikada Pati, जिसको आप लोगों ने कहीं ना कहीं जरूर देखा होगा। लेकिन कहते हैं ना कि पॉपुलैरिटी मिलती है तो आपके दुश्मन भी क्या होते हैं, बनने लगते हैं। ऐसा मेरे साथ भी हुआ। स्थानीय स्तर पर लोग लगातार मेरी शिकायत करते थे, लेकिन चूंकि खंड शिक्षा अधिकारी जानते थे कि हाँ ये लड़का अच्छा है, पढ़ा अच्छा रहा है, तो वो मेरे को कार्रवाई नहीं कर पाए। लेकिन ये शिकायत पहुंच गई जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के पास। अब उन्होंने तत्काल क्या कर दिया, मेरे खिलाफ सस्पेंशन लेटर क्या कर दिया, जारी कर दिया। अब सकते में एक अध्यापक जो ईमानदारी से पढ़ा रहा है, आज तक उसके नौकरी पे एक आंच भी नहीं आई है, एक दाग भी नहीं आया है, आज उसके ऊपर सस्पेंशन जैसी तलवार लटक रही है। मैं क्या ना करता, मैं मैं भगा भगा गया बीएससी शिक्षा अधिकारी के पास, देखिए सर ऐसी सी बात है, मैं पढ़ाता हूँ बच्चों को, ऐसे नवाचार कर रहा हूँ, मेरा स्कूल ऐसा था, हम इसको आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं और आप मुझे सस्पेंड करने जा रहे हैं। तो उन्होंने मेरी बात को शालीनता से सुना। बहुत अच्छी अधिकारी थे। देखिए अधिकारियों तक सही जानकारी नहीं पहुंच पाती है, लोग वो क्या करते हैं, फेक जानकारी दे देते हैं, उससे कार्रवाई हो जाती है। तो मैं उनके पास गया, अपनी बातें बताई, बहुत अच्छे अधिकारी थे। वे क्या किया उन्होंने, वो सस्पेंशन लेटर करके वापस ले लिया। लेकिन मेरा सफ़र यहीं ख़त्म नहीं हुआ था, एक लंबी उड़ान मुझे अभी और भरनी थी। PCS examination एक बहुत बड़ी परीक्षा मानी जाती है राज्य स्तर की। तो हमने वहाँ पे, मेरा भी मन था कि मैं PCS examination को क्रैक करूं और समाज के लिए कुछ बेहतर मैं करने का प्रयास करूं। हालांकि मैं अपने जो स्तर था उस स्तर से मैं प्रयास तो कर रहा था, लेकिन मैं, मेरी चाहत थी कि मेरा जो दायरा बढ़े, मेरी जो डाइवर्सिटी है वो बढ़े और मैं बड़े स्तर पे क्या कर सकूँ, वहाँ पे हम काम कर सकें। तो इसके लिए मन तो, जैसे मैं प्राइमरी टीचर बना तब से ही मेरा मन क्या था, इस परीक्षा के लिए लग चुका था। लगातार मैं 2013 से ही लगातार मैं इसका, इसको प्रयास कर रहा था, लगातार मेरे प्री निकल रहे थे, लेकिन मेंस में क्वालिफाई नहीं कर पा रहा था। मैं लगातार मेंस लिख रहा हूँ, प्री तो पास हो जाता था, लेकिन मैं मेंस लिख रहा था, लेकिन मेंस का जब रिजल्ट आता था तो वही मुझे असफलता का चेहरा मुझे देखने को मिलता था। एक बार बार प्री को निकल जाना लेकिन मेंस ना निकलना एक दिल को बड़ा कचोटता है।
तीन तीन घंटे वहाँ जाके लिखना, चार दिन वहाँ जाके लिखना, फिर उसके बाद से रिजल्ट का वेट करना और रिजल्ट में आपका नाम नहीं आता है तो एक बहुत ही अजीब सा लगता है दिल में कि मैं कहाँ गलती कर रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, क्यों नहीं मेरा यहाँ पे सिलेक्शन हो पा रहा है। हालांकि मैं अपनी गलतियों पे काम कर रहा था, मसलन किसी विषय में अगर नंबर कम आ जा रहे थे तो मैं उसमें मेहनत कर रहा था, उसमें फोकस कर रहा था, लेकिन किस्मत को यही मंजूर था, मैं उस परीक्षा में असफल हो रहा था या फिर शायद मेरी तैयारी उतनी अच्छी नहीं थी मैं उस परीक्षा को क्रैक कर पाऊँ। यही बात अभी चली रही थी कि 2016 में मेरी शादी हो गई और उसके बाद मैं एक परिवार वाला व्यक्ति हो गया और देखते देखते मेरे अगले दो तीन सालों में दो बच्चे भी मेरे हो गए। अब परिवार की ढेर सारी जिम्मेदारियां मेरे ऊपर आती जा रही थी। एक तरफ मेरा सपना था, एक तरफ परिवार था और एक तरफ मेरी स्कूल की भी जिम्मेदारी बनी हुई थी। तो जो है 2013 का मैंने प्री दिया, मैं पास हुआ, मैंने मेंस लिखा। 2014 मैंने प्री लिखा, मैंने प्री दिया, पास हुआ, मैंने मेंस लिखा, ठीक है, लेकिन फेल हो गया। 2015 फेल, 2016 फेल, 16 में शादी हो गई, जिम्मेदारियों का एक बहुत बड़ा बोझ मेरे कंधों पे आ चुका था। एक लगातार मैं फेल हो रहा हूँ, स्कूल की जिम्मेदारी अलग और परिवार की जिम्मेदारी मेरे ऊपर अलग से आ गई थी। 17 फिर फेल, 18 फिर फेल, 19 फिर से फेल, और मैं लगातार फेल होता जा रहा हूं। एक भयंकर डिप्रेशन और एंग्जाइटी में मैं जूझता चला जा रहा हूं। मेरे मन की पीड़ा, कहाँ गलती हो रही थी, मैं क्या करूं, अब कैसे पढ़ूं, एक ही किताब को बार बार पढ़ना, 100 बार पढ़ना, अब क्या किया जाए, नया किया जाए कि मुझे नंबर्स वहां पे मिले। मैं बार बार प्रयास कर रहा था, लेकिन कहीं ना कहीं मुझसे कमी हो जा रही थी और मैं फिर असफल हो जा रहा था। 2020 का दौर आया तो वो मेरे लिए बहुत ही पीड़ादायक था, क्योंकि उसी साल मेरी अम्मी का इंतकाल हो गया उस कोरोना काल में। अब मैं और टूट चुका था, क्योंकि जो माँ अपने बेटे का अधिकारी बनने का सपना देख रही थी वो अब टूट चुका था। मैं किसके लिए बनता, मैं क्या करता? उस दौर से मैं, मैं जूझा और एक भयंकर डिप्रेशन और एंग्जाइटी के दौर में मैं जा चुका था। लेकिन मेरी वाइफ फरीन हुसैन, उसने मुझे सपोर्ट किया, एक अटेम्प्ट और दीजिए, क्या पता इस बार आपका हो जाए। मैंने फिर दिया, मैंने प्री लिखा, प्री मैंने दिया, पास हो गया। मैंने मेंस में बैठा और मेंस में वो जो डिप्रेशन एंग्जाइटी थी वो बहुत ही सीवियर हो चुकी थी। Hindi और एस्से का पेपर था, पहला दिन का पेपर था और मेरे हाथ लिखते हुए कांप रहे थे। कैसे कैसे करके मैंने पेपर दिया और बाहर निकला, मैं बेहोश हो गया। क्योंकि एंग्जाइटी डिप्रेशन में था, इसलिए मेरी वाइफ भी मेरे साथ वहाँ पे गई हुई थी। वो मुझे तत्काल लखनऊ के एक मनोचिकित्सक के पास ले गई, क्योंकि लखनऊ में मेरा सेंटर था। वहाँ पे मेरा, अ, अ, मैंने बातें बताई वहाँ पे, उन्होंने दवाएं लिखी, क्योंकि अगले दिन फिर भी पेपर, पेपर था, लेकिन उन दवाओं को कोई असर नहीं पड़ा। उसी डिप्रेशन में, उसी एंग्जाइटी में मैंने क्या किया, पूरा पेपर मैंने लिखा। लेकिन ये अम्मी की दुआएं कहिए, अल्लाह का करम कहिए कि उसी में जिस में मैंने डिप्रेशन और एंग्जाइटी में पेपर लिखा, वही मेंस मेरा क्या हो गया, क्लियर हो गया। इस बार इतना कॉन्फिडेंट था, ठीक है, मेरा मेंस निकल चुका था, मैं कॉन्फिडेंट था कि इस बार मैं Interview भी पास कर लूँगा। अंदर एक अजीब सी खुशी थी और मैं वहाँ Interview में जब देने जा रहा था तो पहली बार मैं Interview देने वहाँ पे पहुँचा था।
इतना अच्छा माहौल था, बच्चे आपस में बैठ के बात कर रहे थे। मेरा नंबर आया तो आगे आगे अर्दली चल रहा है, पीछे पीछे मैं चल रहा हूँ। ऐसा लगा कि मैं तो अधिकारी आज ही यहाँ पे बन गया। एक बहुत ही बेहतरीन माहौल है वहाँ पे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का। अब मैं जब मैं वहाँ पे इंटर किया, बोर्ड मेंबर्स वहाँ बैठे हुए थे, तो वहाँ ने अपनी सारी औपचारिकताएं वहाँ पे क्या हो गई, पूरी की गई। तो वहीं पे जब मैं मुझसे हॉबी पूछा गया तो मैंने बताया मेरी हॉबी है डांसिंग करना। उन्होंने तबाक से कहा, डांसिंग करना, डांस करते हो तुम, ऐसे बच्चों को पढ़ाते हो, डांसिंग टीचर हो तुम। अब जितनी खुशी और जितने कॉन्फिडेंस के साथ मैं वहाँ पे इंटरव्यू हॉल में पहुँचा था, वो सारा का सारा क्या हो गया, उनकी डांट से और उनकी तेज़ आवाज़ से, ठीक है, और अगल बगल जो मेंबर्स हैं वो बहुत ही व्यंग्यात्मक हंसी हंस रहे थे मेरे ऊपर। तो उन लोगों को देखकर मेरा सारा का सारा आत्मविश्वास क्या हो गया, वहीं पे चूर हो चुका था। लेकिन फिर भी कैसे भी करके मैंने उस पूरे इंटरव्यू को फेस किया। लेकिन जब मैं इंटरव्यू देके बाहर आ रहा था, मैं समझ चुका था मेरी कहानी यहाँ पे ख़त्म हो चुकी है। और निश्चित तौर पर जब वो रिज़ल्ट आया इंटरव्यू का, तो उसमें मेरा नाम नहीं था। एक बार फिर डिप्रेशन और एंजाइटी के दौर में मैं जा चुका था। अब बार बार आप प्री मेन इंटरव्यू तक पहुंचना और फिर वहाँ से फेल होके फिर एक निचले स्तर से फिर शुरू करना, ये काफ़ी पीड़ादायक होता है। लेकिन मैंने हार नहीं मानी। 2022 का प्री मैंने फिर दिया। अब चूंकि मेंस में मैं बार बार फेल हो रहा था, 21 मई के मैंने मैंने पास किया था, मैं मेंस बार बार फेल हो रहा था, तो इस बार ये पूरा ये जोर था मेरा कि इस बार मैं मेंस परीक्षा को मैं फेल ना करूं। इसके लिए मैंने अपने स्टडी हावर्स को क्या किया, थोड़ा सा मैंने बढ़ा दिया। चूँकि मुझे अपना स्कूल भी देखना था, अपना घर भी देखना था, तो सुबह मैं चार बजे उठ जाया करता था और चार से सात एक स्लॉट था मेरा पढ़ाई करने का। उसके बाद मैं तैयार होकर स्कूल जाता था। स्कूल से आने के बाद, ठीक है, दो बजे गर्मियों में और ठंडियों में तीन बजे क्या होता है, स्कूल आपका बंद हो जाता है। तो शाम को भी चार से सात एक स्लॉट, सात बजे मैं फिर घूमने चला जाता था, ठीक है। उसके बाद आठ से लेकर बारह बजे तक का स्लॉट मेरा फिर क्या था, वहाँ पे बिजी था। यानी कि उस दौरान मैंने सिर्फ चार घंटे की नींद ली और पूरे के पूरे क्या करी, मैंने पढ़ाई पे क्या कर दिया, पूरा जोर अपना डाल दिया। और इसका रिजल्ट भी आपको देखने को मिला। 2022 में मैंने मेंस परीक्षा को फिर से पास किया और अब मैं पहुंचा इंटरव्यू देने के लिए प्रयागराज में। जैसा कि आपको पता है, 2021 में मेरे डांस को लेकर ढेर सारी टिप्पणियां इंटरव्यू बोर्ड बोर्ड में की गई थी। देखिए, आयोग जो है वो हमारे लिए एक मंदिर के समान है। हो सकता है उन्होंने मेरा व्यक्तित्व जांचने के लिए इस तरह की आवाज़ उठाई हो, इस तरह के व्यवहार किया हो या इस तरह के उन्होंने सवाल मुझसे पूछा हो। मेरा व्यक्तित्व उस समय ऐसा नहीं रहा था, लेकिन मैं एक योग्य अभ्यर्थी था, मुझे ये भी क्या करना था, दिखाना था। अगली बार जब मैं 2022 में वहाँ पहुँचा तो आयोग के गेट पे ही अपने जैसे कई ढेर सारे अभ्यर्थियों को, जो हतोत्साहन में है, जो डिप्रेशन में है, जो एंग्जाइटी में है, उनको बताने के लिए, देखिए आप इस परीक्षा को हंसते खेलते हुए पास कर सकते हैं, आपको एंग्जाइटी और डिप्रेशन में जाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने वहाँ पे आयोग के गेट पर डांस किया, आरंभ है प्रचंड।
जैसा कि आप सभी को पता है कि 2021 के Interview में एक छोटे से सवाल यानी नृत्य के सवाल ने मेरा पूरा Interview क्या कर दिया था, मेरे पूरे आत्मविश्वास को तोड़ दिया था और मेरा पूरा Interview खराब हो चुका था। अब 2022 के Interview देने के दौरान मैंने क्या किया, आयोग के गेट पे ही डांस किया। अब क्या होता है Interview में, ये देखने वाली बात होगी। तो अब मैं जा रहा था 2022 के Interview के लिए। Interview में पहुंचा, मैंने उस पूरे Interview में पूरे आत्मविश्वास के साथ मैंने उनके सारे सवालों का जवाब दिया। अब यहाँ पे सवाल तो डिस्कस नहीं कर सकते, लेकिन हाँ, जाते जाते एक सवाल उन्होंने मेरे इस सूट के बारे में भी पूछा था, वो मैं यहाँ पे शेयर शेयर करना चाहता हूँ। जब मैं पूरा Interview मेरा ख़त्म हो गया, मैं पहुँच के गेट तक पहुँच गया था, तो वहाँ के एक बोर्ड मेंबर ने मुझे वापस बुलाया, बेटा इधर सुनो। मैं वापस गया, तुम्हारा सूट ये बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है, ठीक है, बहुत महंगा लगता है, कितने का लिया? तो अब मैं क्यों बताऊँ कितने का लिया कितने का नहीं लिया। नहीं नहीं नहीं, तुम झूठ बोल रहे हो, आपको पता है कि ये जो सूट है वो कितने का है, इसका आप दाम मुझे बताने बताने का कष्ट करें। तो मैं मैं सर मैं सच बोल रहा हूँ, ठीक है, आ, मुझे बिल्कुल नहीं पता है कि ये सूट कितने का है। अच्छा, आपको ये नहीं पता है कितना है, तो इसका तो कंपनी का नाम तो पता होगा, क्या क्या ये किस कंपनी का है। ये अब देखिए, ये जो टैग है, इसलिए मैं इसको निकाला नहीं है, ये टैग लगा था उस उस वक्त भी, और मैं टैग निकालना क्या किया था, भूल गया था। तो अब मैं मरता क्या ना करता, क्या जवाब देता वहाँ पे। मैंने कहा सर मैंने अभी ध्यान नहीं दिया है सूट का, का अभी हाल ही में मेरी वाइफ ने मुझे खरीदा है, अब सारी जानकारी मेरी वाइफ को है, मुझे इस सूट के बारे में कोई जानकारी नहीं। तो बोर्ड मेंबर्स के जो चेहरे थे, ठीक है, वे इस सूट को लेकर काफ़ी, अध्यक्ष महोदय भी हंस रहे थे, जो बोर्ड मेंबर्स थे वो लोग भी काफ़ी हंस रहे थे। तो मेरे मन में अब एक शंका और आ गई कि अब इस रिजल्ट में पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा। पिछली बार तो मैं डांस की वजह से बाहर हो गया, कहीं इस बार इस सूट की वजह से कहीं बाहर मैं न हो जाऊँ। और अध्यक्ष महोदय ने तो कह दिया कि आप जाइए, मैं वहाँ चला आया, लेकिन ये जब तक रिजल्ट नहीं आया तब तक मन में एक धुधुकी बनी रही, एक सोच बना रहा इस रिजल्ट में पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन फाइनली जब PCS 2022 का रिजल्ट आया, उस रिजल्ट में मेरा नाम, मुझे पोस्ट भी ऐसा मिला, मैं बच्चों के साथ लगा रहता था, लेकिन मुझे पोस्ट भी ऐसा मिला कि अब मैं जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के पद पे तैनात हो सकता हूँ। अब जिन बच्चों के साथ मैं खेल रहा था, कूद रहा था, उन बच्चों के लिए मुझे कुछ बड़ा करने का अवसर जरूर मिलेगा। तो कहते हैं ना, the woods are lovely dark and deep, but I have promises to keep and miles to go before I sleep and miles to go before I sleep. तो आप भी कुछ ऐसा काम करिए, आप भी कुछ ऐसा बड़ा काम करिए, समाज के लिए आप ऐसा काम करिए कि आपको भी यहाँ पे आने का मौका मिले और आपकी कहानी से लोगों को प्रेरणा मिल सके। एक बार फिर josh Talks की पूरी टीम को बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू।
हेलो एस्पिरेंट्स, हम में से बहुतों का सपना है आईएएस ऑफिसर बनना, लेकिन ये जर्नी बहुत महंगी है और इसलिए बहुत एस्पिरेंट्स ने josh Talks से रिक्वेस्ट किया कि क्या josh Talks एस्पिरेंट्स को हेल्प कर सकते हैं फाइनेंशियली उनकी इस जर्नी में। तो इसलिए josh Talks ने कांटेक्ट किया इंग्लिश मीडियम के लिए के एस जी I S के खान सर को और Hindi मीडियम के लिए संस्कृति आई ए एस को। शायद खान सर और के एस जी I S की इंट्रोडक्शन ही देने की ज़रूरत नहीं है। देश के सबसे जाने माने और रिस्पेक्टेड इंस्टीट्यूट्स में से है के एस जी। सृष्टि जैन देशमुख, शायद आपने नाम सुना हो, सर की ही स्टूडेंट रही हैं जिन्होंने 2018 में ए I R 5 हासिल की। वहीं संस्कृति आई ए एस के भी बहुत स्टूडेंट्स ने UPSC में टॉप रैंक्स प्राप्त की हैं। कुछ ही समय में उनके भी बहुत स्टूडेंट्स की टॉक्स रिलीज होने वाली हैं। तो josh Talks ने के एस जी I S और संस्कृति आई ए एस से बात की और उन्हें रिक्वेस्ट किया कि क्या वो जोश की फैमिली के लिए एक बहुत बड़ी Scholarship दे सकते हैं। मुझे बहुत खुशी है हम सबके साथ ये बात शेयर करने की कि दोनों ही इंस्टीट्यूट्स मान गए हैं। वो जोश की फैमिली के लिए अपने Foundation Course पे Scholarship प्रोवाइड करेंगे, यानी कि वो क्वालिटी की एजुकेशन जिसकी फीस लाखों में जाती थी अब हम अफोर्ड कर पाएंगे। ये हेल्प वैल्यूएबल है सबसे ज़्यादा हम नए एस्पिरेंट्स के लिए जिन्हें Foundation Course करना तो है लेकिन लाखों की फीस हम अफोर्ड नहीं कर सकते। Josh Family की ये Scholarship पाने के लिए हम नीचे दिए गए गूगल फॉर्म को फिल कर सकते हैं। जब आपको कॉल आए तो प्लीज़ ये मेंशन करना मत भूलना कि आप Josh Family के पार्ट हैं, ताकि आपको ये Scholarship मिल पाए। josh Talks को बहुत गर्व है कि अब एस्पिरेंट्स को जोश सिर्फ कहानियों से नहीं बल्कि असलियत में फाइनेंशियली सपोर्ट कर पा रहा है। josh Talks का सपना कभी भी सिर्फ टॉक्स बनाना नहीं था। जोश का मानना है कि हम सब में एक काबिलियत है अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा हासिल करने की, मगर ज़िंदगी की कुछ परिस्थितियां हमें अपने अंदर के टैलेंट को बाहर नहीं निकालने देती। लेकिन अब कम से कम हमारी फाइनेंशियल स्थिति हमें अपने आईएएस बनने के सपने से रोक नहीं सकती। josh Talks से एक बड़े भाई या बहन की तरह हर वक्त हम सबको ज़िंदगी में आगे लेके जाने के प्रयास में लगा रहेगा। आप बस जाके अपना 100% दीजिए, एक भी दिन ज़ाया ना होने दें, बाकी जोश संभाल लेगा। जय हिंद।